जब आथर फोगस नहीं कर पाते तो वो क्या करते हैं क्या आप अपने कामों को खत्म करने में स्ट्रगल करते हैं क्या आप हमिशा notification या हसी मजाग से distract हो जाते हैं अगर ऐसा है तो आप और author बिल्कुल एक जैसे हैं क्योंकि काम पर एक चीज पर focus करना सबसे मुश्किल चीज है हमिशा कुछ न कुछ आपको interrupt करता है जैसे कि कोई एक इनसान एक call एक meeting या कोई news हाँ आप उन चीजों को blame कर स चीज को अपने दिमाग में जाने की permission दे रहे हैं इस तरीके से author इंटरप्शन को देखते हैं तो आप focus को improve करने के लिए क्या कर सकते हैं यहाँ पर दो चीज़े हैं जो author हमेशा करते हैं जब उन्हें लगता है कि वो जरूरी कामों पर focus नहीं कर पा रही हैं हटाना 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 हर दिन हम चीजों को जमा करते हैं यह उन चीजों के बारे में नहीं है जो हम खरीदते हैं बलकि यह ideas के बारे में हैं हम हर दिन काफी सारे ideas के आगे expose होते हैं जिसमें से हम कुछ को adopt करते हैं और अपना बना लेते हैं एक्जांपल के लिए काफी सारे लोगों ने author क कहा कि उन्हें YouTube वीडियोज बनानी चाहिए। ऑथर भी अपने दोस्तों को अपने टीम मेंबर को एडवाइस देते हैं कि कैसे वो लोग अपनी लाइफ, करियर और बिजनस को इंप्रूव कर सकते हैं। ये चीज हम सब लोग करते हैं और इसमें कोई बुरी बात नहीं है। ये तब ही प्राबलम बनती है जब आप लोगों से मिलने वाले इंपुट को फिल्टर नहीं करते हैं। जब आउतर को लोगों ने कहा कि उन्हें YouTube वीडियोज बनानी चाहिए तो नोंने अपने मन में सोचा कि मुझे वीडियोज बनानी चाहिए। उन्होंने इस पर काम कर पर फोकस नहीं कर पा रहे थे और ये एक्जाक्ली वही चीज थी जो वो करना चाहते थे। इसकी वजह से उनके फोकस और उनके काम दोनों ने सफर किया। फिर उन्होंने अपने आप से सवाल पूछा कौन सी चीज मुझे हटानी चाहिए जिससे मेरी लाइफ सिंपल हो ज और फोकस करना असान हो जाए इस केस में उन्होंने यूट्यूब पर फोकस करना बंद कर दिया। सेले की सक्सेस के बारे में सोचना, पास्ट सक्सेस और हैपिनिस के बारे में सोचना हमारे अंदर सेरोटोनिन के प्रडक्शन को बढ़ाता है। जब आप अपना फोकस कोते हैं तो एक बड़ा चांस है कि आपकी सेरोटोनिन एक्टिविटी कम है। इसलिए आप शोटर्म प्लेजर्स जैसे बाहर जाना, ड्रिंक करना, पॉन देखना, शॉपिंग करना या टीवी देखने में इंडल्ज हो रहे हैं। अपने फोकस को इंप्रूव करने के लिए अपने सेरोटोनिन एक्टिविटी को बूस्ट करें। रिसर्च से पता चलता है कि ये एक्सेसाइस से भी हो सकता है, लेकिन एक और सिंपल माइन एक्सेसाइस भी ये कर सकती है। आपको बस एक काम करना होगा और वो है पास्ट के पॉजडिव मोशन्स को याद करना। जब सेरोटोनिन उपर जाता है तो फोकस भी उपर जाता है और यही अल्टिमेटी वो चीज़ है जो आपको चाहिए। साइन्स के एक्कॉर्डिंग प्रोकास्टिनेशन को कैसे हटाएं। प्रोकास्टिनेशन मौडन सिविलेजेशन की शुरुवात से है। इन जैसे लोगों ने कहा है कि प्रोकास्टिनेशन के बारे में फनी चीज़ ये है कि हम सब को पता है कि वो हामफुल है कौन प्रोकास्टिनेट करना चाता है कोई भी नहीं। प्रोकास्टनेशन आउथर की जिन्दगी की स्टोरी थी, हर सेमिस्टर के शुरुआत में, वो सबसे कूल रहते थे, इंजॉय करते थे, रिलाक्स करते थे, बाहर पाटी करने जाते थे, लेकिन एक्जाम से एक हफते पहले, वो अपने आपको कहते थे, भाई तुमने पहले पढ़ना शुरू क्यों नहीं किया, और फिर वो सुचते थे, कि सेमिस्टर के शुरुआत में तो वो पढ़ नहीं रहे थे, बलकि पाटी और इंजॉय कर रहे थे, और रिसर्च बिल्कुल यही चीज दिखाती है, जब आप प्रोकास्टनेट करते हैं, तो आपको टम में अच्छा फील हो सकता है, लेकिन लॉंग टम में आप सफर करेंगे, एक चीज जो सारे प्रोकास्टनेटर में कॉमन है, वो है कि प्रोकास्टनेशन का एक प्राइज है, अमेरिकन साइकलोजिकल सोसाइटी में एक स्टडी पबिश की गई, और उसमें प्रोकास्टन सेल्फ कंट्रोल और विल्पावर वो चीज़े हैं, जिने हम ओवरेस्टिमेट करते हैं, तो विल्पावर या सेल्फ डिसेप्लेन पर डिपेंड करने से अच्छा होगा, कि हम काम करने का एक सिस्टम बना ले, काफी सारे लोगों को रूटीन और सिस्टम अच्छा नहीं ल एक हल्दी डाइट, डिस्ट्राक्शन को इलिमिनेट करना और सबसे ज़रूरी इंटर्नल मोटिवेशन, अगर आप सही प्रड़क्टिविटी टाक्टिक्स को कम्बाइन करेंगे, तो आपको एक प्रड़क्टिविटी सिस्टम मिलेगा, डेडलाइन अर्जनसी बनाती है, अकाउंटिबिलिटी, रेस्पांसिबिलिटी बिनाती है, इंटर्नल में काम करना, आपका फोकोस इंप्रूव करता है, एक्सेसाइज और हल्दी डाइट, आपको और ज़्यादे एनर्जी देगी, और डिस्ट्राक्शन को हटाना, टेंपरडेशन को दूर करेगा, लेकिन चिंता ना करे, हम सब कभी-कभी अन्परड़क्टिव हो जाते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर चार से जादा हैं, तो ये बदलने का समय है, बहुत जादा चिंता करना, क्या होगा अगर मैं ब्रोक हो गया, क्या होगा अगर मेरी जॉब चली गई, क्या होगा अगर मुझ की जिन्दगी से ही है वो क्या होगा गेम के किंग थे लेकिन यहां पर एक चीज है आप इस सेकेंड नहीं मरने वाले तो आपने आप से उपर उठें चिंता लेना चोड़ें और कुछ काम का करें चीजे चेक करना आप क्या कर रहे थे मैं बस फेस्बुक चेक कर रहा था चेक को कंज्यूम करते हैं और अपने चेकिंग को कम करना चाते थे इसलिए उन्होंने सारे नियूस और सुचल मेडिया एप्स को अपने फोन से डिलीट कर दिया चेकिंग एक हैबिट है जिससे आप पूरी तरह से नहीं अटा सकते सिर्फ एक यदो चेक करने वाली चीजों को ह भी रखे जो आपको अच्छी लगती हैं बाकि सब को हटा दे आप किसी चीज़ पर मिस नहीं कर रही हैं लाइफ से भागना दो साल पहले जब भी ऑथर जिन्गी से परिशान हो जाते थे तो वो इस तरीके की बाते करते थे मुझे ड्रिंक चाहिए या मुझे छुटी पर जाना चाहिए और जब उन्होंने काम पर या अपने रिलेशन्शिप में ज़ादा दिक्कत होती थी तो वो इस तरीके से दिखावा करते थे कि वो है ही नहीं क्या उन्होंने इन इशुज को सॉल्फ किया जवाब है नहीं वो बस इनसे भागने का ट्राइ करते थे प्राब शायद आप ना शब्द से अनकंफरडिबल है ये सच में मैटर नहीं करता मैटर करता है कि अगर आप हमेशा हां बोलते रहेंगे तो आप किसी और की जिन्दगी जी रहे हैं इसके बारे में सुचें अंदर ये अंदर हम तब को बता है कि ये सच है अगर आप हां बोलते र अपने thoughts, ideas और tasks को ना लिखना एक stupid idea है क्योंकि जब आप memory पर rely करते हैं तो आप बहुत ज़ादा brain power waste करते हैं जब आप सब चीजों को लिखते हैं तो आप अपनी brain power को उन चीजों के लिए use कर सकते हैं जो कि बहुत ज़रूरी है जैसे problem को solve करना इससे आप उन चीजों पर ध अमेशा के लिए रुख जाता है ऑथर अमेशा सोचते थे कि जब आप college से pass out होते हैं तो सीखना खत्म हो जाता है लेकिन बाद में उने सच का पता चला कि जब आप सीखना बंद कर देते हैं तो जिंदगी बंद हो जाती है अपने उपर invest करें नई चीज़े सीखें किताब लोगों को rules से नफरत है जब हम छोटे होते हैं इस तब से शुरू होता है मुझे उसे क्यों करना है लेकिन जब हम बड़े होते हैं तब हम rules follow नहीं करते ऑथर का मानना था कि rules dumb है ऑथर अपने आपको इस बात पर पागल कहते है rules असल में जिंदगी की best चीज है जब productivity की ब फोकस करें अपना attention manage करें अपना time नहीं आप एक दिन में कितने minutes के लिए बिना disturb हुए काम कर सकते हैं 10 minute 20 minute या शायद 50 minute अगर आपको लगता है कि ये कम है तो बस अपनी जिंदगी को examine करें हम मेंसे जादा तर लो 10 minutes से जादा undisturbed नहीं रह सकते हम इतने जादा connected हैं कि आप देने में ही निकल जाता है distraction 21st century की पहली world problem नहीं है distraction जिंदगी का एक part है उसका आपके smartphone यूट्यूब Instagram या Tinder से कोई लेना देना नहीं है ये एक human nature है हमें busy रहना अच्छा लगता है सोक्रेट जो कि western philosophy के founder में से एक है उन्होंने 2400 साल पहले ही हमें इस बारे में want कर दिया था busyness कोई अच्छी चीज नहीं है क्योंकि busyness और distraction साथ साथ चलते हैं distraction हर जगा है तो आपको अपने attention को manage करने में better होना होगा ना कि अपने time को manage करने में क्योंकि यही सबसे बड़ी गलती है जो लोग करते हैं हम गलती से ये believe करते हैं कि हम अपने time को manage कर सकते हैं लेकिन टाइम को मैनेज नहीं किया जा सकता है। जो चीज आप कंट्रोल करते हैं, वो है आपका अटेंचन। और याद रखें कि फोकस आपके जिन्दगी की कॉलिटी को डिटर्माइन करता है। नो फोकस का मतलब है अपने इटेंचन पर नो कंट्रोल और नो कंट्रोल का मतलब है फ्रस्टेशन। और हम सब को पता है फ्रस्टेशन हमें कहां तक लेकर जा सकती है। तो अपने इटेंचन को मैनेज करना शुरू करें। ना कि अपने टाइम को छुट्टी ले या आपकी productivity को बढ़ाता है और stress को कम करता है जब आपके phone की battery कम हो जाते है तो आप अपने phone को recharge करते हैं लेकिन कभी-कभी आप अपने सबसे precious possession यानि कि अपनी body को recharge करना भूल जाते हैं सुबह उटना और इस दुनिया में जीना काफी मुश्किल काम है तो हम एक vacation ना लेकर इससे और जादा मुश्किल क्यों बनाते हैं और उन vacation की बात नहीं कर रहे हैं जहां पर आप recharge करने से जाता काम करते हैं बलकि वो इस vacation की बात कर रहे हैं जो कि एक specific reason की वज़े से लिया गया है और वो reason है अपनी battery को recharge करना जिससे कि आ आप मेनस से काम कर सकें scientific research दिखाती है कि एक vacation stress और burnout को कम करता है ये vacation लेने का एक अच्छा reason है लेकिन जैसा कि आपको पता है कि author productivity में बहुत जादा interested हैं तो वो vacation के case में अपने आप से पूचते हैं कि क्या मैं वापस आकर जादा चीज़े कर पाऊंगा और इसका जवाब ह हाँ यानि कि एक तीन से चार दिन का vacation लेकर आप stress और burnout को भी दूर कर पाएंगे और उसके साथ वापस आने के बाद और जादा productive हो पाएंगे ये आपके पैसे और time का अच्छा ROI है बिना बात की browsing को बंद करना हम सबके कुछ ऐसे दिन होते हैं जिसमें हम unproductive feel करते हैं या ह हमारे पास कुछ करने की energy नहीं होती जब आपको लगता है कि आप productive नहीं हैं तो chances हैं कि interruption और multitasking आपको train करती हैं जब आप multiple चीजों को एक साथ करते हैं जैसे email भीजना दोस्से बात करना और Facebook चेक करना तो आप contact switching में engage होते हैं University of California में एक research की गई और उसमें ये पता चला कि एक interruption के बाद original task पर वापस आने में average 25 minute लगते हैं क्योंकि आप एक से ज़्यादा बार interrupt होते हैं तो ये बहुत जल्दी add up होता है और आपको लगता है कि आपने पूरा दिन कुछ नहीं किया Clifford Ness जो कि Stanford University के एक sociologist है उन्होंने multitasking के impact पर research की और उन्हें पता चला कि जो लोग multitasking में engage होते हैं वो irrelevancy के सकर्स होते हैं हम multitasking में इसलिए engage होते हैं क्योंकि हम notification से distracted हैते हैं जो कि addictive है हम अपने आपको control नहीं कर सकते जब भी notification आती है तो हमें अपने आपसे पूछना चा है जो कि dopamine release करता है dopamine हमारे दिमाग के pleasure system को control करता है और हमें joy feel कराता है यह joyous feeling addictive होती है और हम उन कामों को करने लगते हैं जिससे dopamine stimulate होता है drugs और notification के बारे में सोच सकते हैं यह वो behaviors हैं जिससे हमें dopamine मिलता है dopamine करश बनाता है लेकिन वो आपको exhaust भी करता है इसलिए productive ना होने के बावजूद भी दिन के end में ठका हुआ feel करते हैं यह खतरनाक process है और हमें इस pattern को रोकना होगा productive होने का simple मतलब है अपने दिन का control लेना आपकी productivity को जो चीज सबसे ज़ादा नुकसान पहुचाती है वो है यह author अपने attention और time का control लेने के लिए कहते हैं पॉइंट यह है कि कुछ ऐसा करें जो कि आपके time की worth है अपने time के बारे में conscious रहें और उसे इस तरीके से करें जिससे आपकी life की quality improve होती है 20 चीजे जो आपको पहले से कही ज़ादा productive बना देंगी अगर आपके पास सही mindset नहीं यहाँ पर author 20 चीजे शेयर करते हैं जो उन्होंने पिछले 3 सालों में की जिससे वह बहुत ज़ादा productive हो गए हमेशा चेज से कट करें जिंदगी में सारी चीजे हैं कहीं crap है और कहीं वो चीजे भी हैं जो matter करती हैं चिट शैट छोटी वातचीत डिले करना यह सब useless है अगर relevant short term information को store करती है लेकिन आपकी RAM capacity limited है जब वो भर जाती है तो वो नए information के लिए जगया बनाने के लिए पूरी information को automatically delete कर देती है आपको अपने thoughts को लिखना चाहिए जिससे कि आप अपने RAM को unload कर सके इससे आपको ज़ादा brain power मिलेगी अगर आप उन लिखे हुए thoughts को कभी नह देखने वाले हैं तब भी नहीं लिखे क्योंकि इससे आपको काफी मदद मिलेगी ना बोले जब काम की बात आती है तो अथर उन सारे चीजों को ना बोलते हैं जो कि उनके goals और values को support नहीं करते हैं क्योंकि हम एक abundant world में रहते हैं जहां पर सब कुछ काफी ज़ादा amount में है हर 35 मिनिट में एक 5 मिनिट का ब्रेक लें ब्रेक में आप अपनी बैक को स्टेच कर सकते हैं थोड़ा सा चल सकते हैं पानी पी सकते हैं लेकिन सबसे ज़रूरी आप अपने काम से अपना ध्यान हटा सकते हैं जो भी आपको distract करता है उसे eliminate करें विल पावर ओवर रेटिड है अगर कोई चीज आपको distract करती है तो उसे eliminate करें ऑथर के एक दोस्त को news का addiction था ऑथर ने उन्हें सज़स किया कि टीवी देखना बंद करें अपनी news app डिलीट करें और अपने laptop पर news sites को block कर दें दो हफते बाद उन्होंने ऑथर से कहा कि आप वो एक नया business start कर रही हैं ये ना सोचें कि आप distraction से immune हैं उन्हें remove करें clutter को दूर रखें एक clutter जिन्दगी का मतलब है clutter दिमाग और एक clutter दिमाग के साथ आप काम पूरा नहीं कर सकते ऑथर एक simple environment में काम करने को कहते हैं एक desk एक laptop और एक notebook इसे simple रखें आपको जादा दिखावी की ज़रुत नहीं है एक चीज पर focus करें अगर आपके पास recurring task हैं तो जितना हो सके same चीज़ को एक ही दिन करें author दो से तीन blog post को एक दिन में लिखते हैं और हफते के बाकि दिन वो अपने दूसरे businesses और projects पर काम करते हैं उनके लिखने वाले दिनों में वो phone को बंद कर देते हैं और सिर्फ लिखते हैं बह के दिमाग को fatigue देते हैं और routines decision को eliminate करते हैं जिसका ultimately मतब है जादा brain power, routines efficient है, multitask ना करें जैसे के पहले discuss किया गया है कि एक interruption से original task पर वापस आने में average 25 minute लगते हैं ये useful time का wastage है, email को दिन में सिर्फ दो बार चेक करें, हर बार जब आप अपनी email को चेक करते हैं तो आपको dopamine dopamine का एक rush मिलता है, email चेक करना अच्छा feel कराता है और हम इसे जादा तर लोग इसके addict हो जाते हैं, dopamine एक rush बनाता है, लेकिन ये आपको exhaust भी करता है, इसलिए आप दिन के खत्म होने पर tired feel करते हैं, भले ही आपने पूरा दिन कुछ भी productive ना किया हो, इसको कम करने के लिए notification को और अपनी email को set time पर सिर्फ दो बारी चेक करें, दिन के पहले घंटे में कोई smartphone नहीं, एक smartphone का primary function है आपको interrupt करना, लेकिन दूसरे logo या app से आपको आपके दिन के पहले घंटे में interrupt ना करने दे, पहले घंटे को अपने दिन के बारे में सोचने, book पढ़ने और breakfast को enjoy करने के ल उन्हें लगता है कि अगर वो इस काम को नहीं करेंगे, तो वो अपना time based करेंगे, thinking को कम से कम रखें, जब लोग कहते हैं मैं सोच रहा हूँ, तो उनका सोचने का मतलब चिंता करना होता है, जादा ना सोचे, बस करें और देखें क्या होता है, अगर जो हो रहा है, वो अपरली function नहीं कर पाएंगे, scientific research शो करती है कि regular exercise आपको खुश, smart और जादा energetic बना सकती है, थोड़ा सा हसे, हसने से stress कम होता है, और अगर आप अपनी productivity को उपर रखना चाते हैं, तो आपको stress नहीं चाहिए, तो जितना हो सके, अपने मूग के corners को उपर रखें, मतलब हसते रहें, meetings में ना जाएं, ये उन लोगों के लिए मुश्किल है, जो कि companies के लिए काम करते हैं, कुछ companies के पास meeting culture होता है, लोग बस important दिखने के लिए meeting organize करते हैं, और असली काम को procrastinate करते हैं, क्या ये सच में जरूरी है, अपने आप से जितना हो सके, ये सवाल पूछें, आप को पता चलेगा, कि जादा तर समय, आपका जवाब ना है, तो जो चीज़ें जरूरी नहीं है, उनको क्यों करना है, अगर आपका शितने दिन है, तो reset press करें, कोई आपसे नाराज हो गया है, ये आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, ये सब के साथ होता है, इसके बारे में ज है, हर को इसे कर सकता है, लेकिन आप सब की तरह नहीं है, आप एक productivity beast है, तो एक productivity beast की तरह ही act करें, अगर आप जादा productive बनना चाते हैं, तो research से पता चलता है, कि आपको एक break की जरूत है, आथर ने productivity के उपर दरजन भर बुक पड़ी है, और time management के उपर अन गिनत articles पड़े ह हैं, और अपने productivity को boost करने के लिए, अलग-लग methods को test किया है, आइडिया simple है, उन्हें same time में जादा काम करना है, वो shortcut यह hacks नहीं धून रहे हैं, उन्हें काम करना अच्छा लगता है, लेकिन एक बात जो उन्हें अच्छी नहीं लगती है, वो है उन चीजों पर time बरबात करन जो कि काम का नहीं है, कभी-कभी वो YouTube देखना शुरूर करते हैं, और बस दो घंटे चले गए, और फिर वो YouTube से frustrate हो जाते हैं, लेकिन ये कोई sense नहीं बनती, ये बिल्कुल ऐसा है, कि आपने कल रात ड्रिंक पी थी, और आप उस पर आज गुसा कर रहे हैं, प्रावलम ड् मिनट के बाद 5 मिनट का ब्रेक लें, इसे Pomodoro टेक्नीक भी कहते हैं, ये मैथर काम इसलिए करता है, क्योंकि ये evolutionary biology पर dependent है, हमारा ब्रीन एक काम पर ज्यादा time के लिए focus नहीं कर सकता, हमारा दिमाग हमारे survival को पक्खा करने के लिए बना है, इसलिए वो हमेशा alert state में रहता है, इसलिए एक चीज़ पर लंबे time के लिए focus करना, आपके दिमाग के लिए मुश्किल है, University of Illinois की research शो करती है, कि काम को deactivate और reactivate करना, हमें focus रखता है, जब आप बड़े काम को पूरा कर रहे हों, जैसे exam के लिए पढ़ना, presentations बनाना, या reports लिखना, तो छोटे और plan breaks लेन होगा, दूसरी तरफ अगर आप एक task पर बिना breaking लिए काम कर रहे हैं, तो आप जल्दी से focus को देंगे,